सो um, आपके सामने एक solution PDF of class twelfth physics chapter number one electric charges in fields. ये चैप्टर वन है, उस हिसाब से ये काफ़ी इजी भी है, पर बहुत बेसिक चैप्टर होने की वजह से ये सारे चैप्टर मतलब आगे आने वाले सारे चैप्टर से लिंक करता है। इसके फार्मूलाज हैं, मैंने कमेंट बॉक्स के अंदर एक फार्मूला लिस्ट दी हुई है, ठीक है, वो मैं डिस्क्रिप्शन में पता नहीं क्यों नहीं डाल पा रहा हूँ, बट एक बार चेक करना वो चल रहा है या नहीं चल रही है। अगर वो चल रही हो तो फिर ओके लिखना, और अगर नहीं चल रही हो तो ऑफ कोर्स आपको पता है कि क्या लिखना है। ओके, सो अब क्या होगा कि देखो, मैं मतलब कुछ दिनों से ट्वेंटी वन डेज़ के चैलेंज कर रहा था, ठीक है, थोड़ा बहुत स्टोरी टाइम। तो फिर क्या हुआ कि मैं पहला वाला यानी कि अभी से जो पिछला वाला जो मंथ था उसके अंदर मैंने पूरा फोकस जेई के ऊपर किया था, बोर्ड्स को छोड़ दिया था। जेई मतलब कि जेई का पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है, और तो और इनिशियल चैप्टर्स का रिवीजन, और फिर थोड़े पी वाई क्यूज़ और ऐसा सब कुछ जेई के थोड़ा थोड़ा। बट अभी जो मेरा ट्वेंटी वन डेज़ का जो नया चैलेंज है उसके अकॉर्डिंगली क्या होगा कि मैं बोर्ड्स को पूरी की पूरी इंपॉर्टेंस दूंगा और बहुत कम इम्पोर्टेंस में मतलब जेई की तरफ थोड़ा थोड़ा देखूंगा, और पूरी की पूरी इम्पोर्टेंस बोर्ड की तरफ जाएगी। NCERT में जो मेरी बुक्स होती है और वो मेरी जो पुरानी आदत है बुक के अंदर लाइन बाय लाइन नोट्स बनाने की, वो चालू हो जाएगी। और फिर मैं सॉल्यूशंस के टेन मिनट्स के वीडियो बनाऊंगा। तो क्या होगा कि जब मेरे को एंड टाइम पे ज़रूरत होगी इन वीडियोस की तब मैं कर लूँगा, ठीक है, क्योंकि तब मैं, मैं नहीं जानता कि उसी जैन में मैं जनवरी में मैं जेई के लिए प्रिपेयर कर रहा हूँ और मैं NCERT के, NCERT के क्वेश्चंस कर रहा हूँ। नहीं यार नहीं, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो इसीलिए मैं शॉर्ट वीडियोस बना रहा हूँ, ठीक है। अब हर वीडियो क्या आएगा, डेली हो सकेगा। तो अब इनमें होगा क्या, मैं इस लेवल तक उस क्वेश्चन को लेके चला जाऊंगा कि उसके बाद अगर कैलकुलेटर के पास अगर जान होती ना तो वो भी ये क्वेश्चंस को कर लेता। तो मैं उस पॉइंट तक लेके चला जाऊंगा और फिर तो बस कैलकुलेशंस है वो कर लेना, ठीक है, क्योंकि कैलकुलेशंस में टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं। अगर ट्वेल्थ में आ जाने के बाद कैलकुलेशंस में मिस्टेक कर रहे हो तो यार, और वो भी चाहिए देने के लिए, तो फिर बहुत शर्मनाक बात है, ठीक है। तो क्वेश्चन ही देखेंगे, सॉल्यूशन से तो क्या ही करना है, मैं बता ही रहा हूँ, ठीक है। मैं बता देता हूँ क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन तक या फिर ये पूरी एक्सरसाइज में cbse बोर्ड में एडिशनल नहीं है, ठीक है। मैं गुजरात बोर्ड से हूँ तो मुझे एडिशनल करनी है, बट नहीं, मैं क्या बकवास कर रहा हूँ, cbse बोर्ड को एडिशनल नहीं करनी है। जो उनकी नई NCERT की टेक्स्ट बुक है उसके अकॉर्डिंग मेरे पास ये क्वेश्चंस है और सिर्फ यही करने हैं, ओके।
सो ट्वेंटी फोर क्वेश्चन हैं, उसमें से लेके फिफ्टीन फिफ्टीन तक जो क्वेश्चन है डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड है। एक percent zero point one percent का भी दिमाग यूज़ नहीं करना है। फार्मूला डालो वैल्यूज़ डालो and you get your answer चलो देखते हैं। इसके अंदर लिखा what is the force between two small charge spheres small charge sphere यानी कि वो point charges having charges of 2 into 10 to the power minus 7, 3 into 10 to the power minus 7 coulomb placed at 30 centimeter apart in air. सबसे पहले तो कन्वर्जन वगैरह कन्वर्जन्स और मैं सिर्फ ये फ़र्स्ट क्वेश्चन के अंदर बता रहा हूँ। कन्वर्जन्स और गिवन डेटा लिख देते हैं। पॉइंट चार्जेस हमें पता है टू और थ्री है। कई बार क्वेश्चंस में माइक्रोकुलम दे रख दे रखा होगा, ठीक है? तो उसको ten to the power six में कन्वर्ट करके ही क्वेश्चंस को सॉल्व करना। नहीं तो आंसर तो है ना <laughs> आसमान छू लेगा। थर्टी सेंटीमीटर है, वहाँ अगर मीटर में आंसर चाहिए है तो इसको मीटर में कन्वर्ट करके ही आंसर लेके आना। सेंटीमीटर में ही अगर सब कुछ चल रहा है तो सेंटीमीटर में ही चलने देना। तो इसके अंदर करना कुछ नहीं है, simple basic formula K Q one K Q one Q two upon R square. K की value nine into ten to the power nine रखना, क्यू वन डालना, क्यू टू डालना और आर स्क्वायर कर देना। ये रहा and you will get your answer. अब दिख तो रहा ही होगा, ठीक है। अब और चलो चलते हैं। Okay, question number two, the electrostatic force on small, question number two, हाँ दिख रहा है ना। The electro the electrostatic force on small spheres of charge, देखो मैं बता ही देता हूँ यार, क्यों करूँ मैं इतना। देखो दो स्मॉल चार्जेस हैं, एक का चार्ज है ज़ीरो पॉइंट फोर कूलम, दूसरे का है minus zero point eight microcoulomb, ठीक है। और एयर में है और उनके बीच की जो फोर्स है वो ज़ीरो पॉइंट टू न्यूटन है। हमें उनके बीच का जो है डिस्टेंस फाइंड करना है, कुछ नहीं करना, वही फॉर्मूला जो अभी अपन ने यूज़ किया था कि Q one Q two by R square, उसमें हमें हमारे पास फोर्स की वैल्यू भी है तो नीचे बस आर स्क्वायर की वैल्यू बचेगी। तो आर स्क्वायर और फोर्स को इंटरचेंज कर दो उनकी पोजीशंस को and that you get your answer. अब देखो यहाँ माइक्रोफेरेड है तो ten to the power six में कन्वर्ट करना मत भूलना। ये देखो K Q one Q two upon R square formula में डाला and you get your answer. Question number two देखते हैं, what is the force on the second sphere due to the first sphere. तो देखो इसके लिए ना एक वेक्टर फार्मूला होता है, आ, ये फोर्स वन टू के लिए होता है is equals to K Q one. मैं दिखा देता हूँ क्योंकि उससे ना समझ आता है क्या, क्योंकि मैं बोलूँगा तो समझ नहीं आएगा।
अब देखो, इसमें ना उस फार्मूला का यूज़ नहीं किया, क्योंकि क्या है कि both the sphere attracts each other with the same amount of force, hence the force on the second sphere will be as 0.12। पर कई बार क्या होता है कि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाता है, मतलब फोर्स निकालना दो पॉइंट्स के बीच में, तो फिर हम लोग इस फार्मूला क्या यूज़ करते हैं, F two one is equal to K Q one Q two R one two का कैप अपॉन आर वन टू का होल स्क्वायर, या फिर यहाँ पे आर टू वन या फिर ऐसा कुछ होता है, ठीक है। बट वो यूज़ नहीं हुआ है ज़्यादा, क्योंकि बेसिकली उसको सॉल्व करने के बाद, मतलब जब हम इसके अंदर न्यूमेरिकल वैल्यूज़ डालते हैं तो आंसर कुछ लगभग इसी के जैसा आता है, तो उसका यूज़ नहीं करते हैं। Check that the ratio of K square G M E upon M P is dimensionless. अभी किसका है? Look up a table of physical constant, determine the values of this ratio. What does this ratio signifies? इसके अंदर देखते हैं, एम ई जो है वो है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन। सबसे पहले तो यही देख लेते हैं, इससे सब कुछ क्लियर हो जाएगा। एम ई है mass of electron, M P है mass of proton, unit of both the masses in K G, G हमारा ग्रेविटेशनल कांस्टेंट यूनिट है एन मीटर पर सेकेंड, ई है इलेक्ट्रिक चार्ज, के की वैल्यू हमें पता है, ये परमिबिलिटी इन फ्री स्पेस। और आगे चलते हैं। अब करना क्या है, देखो सब, हाँ, हाँ, अरे कहाँ चले गए, यस, सो इसके अंदर सबसे पहले हम लोग इनकी यूनिट्स डाल देंगे, ठीक है, गिवन रेशियो इनकी यूनिट डाल देते हैं। फिर the given ratio is dimensionless, M zero L zero T zero. Basically most of questions में ऐसा ही होता है कि वो डायमेंशन लेस होता है, इसीलिए उसको दे देते हैं, ठीक है। चलो यार अभी क्या ही बकवास की है, न्यूमेरिकल वैल्यूज़ उनकी डाल दो, two point three into ten to the power thirty nine है, इसको याद रख लेना क्योंकि उन सब की न्यूमेरिकल वैल्यूज़ हमें पता है, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की पता है, के की पता है, ई की पता है, ई स्क्वायर, अरे वही हमारा चार्ज की वैल्यू का स्क्वायर कर देना यार, क्यों मतलब फालतू में दिमाग का दही करना है, ठीक है। इस वैल्यू को याद रख लो, two point three into ten to ten to the power thirty nine, and बस ये लिख देना। कई बार चीज़ें याद करनी पड़ेगी, कई बार उन चीज़ों को रटना पड़ेगा, ठीक है ना, और वही बेस्ट रहेगा। Four, explain the meaning of statement electric charges of body is quantized. ये आसानी से दे सकते हो। I can ignore the concentration of electric charges when dealing, अगर NCERT एक बार भी पढ़ी होगी ना तो अभी आ जाएगा, और नहीं भी पढ़ी होगी तो कोई भी टीचर होगा, चाहे वो स्कूल, कोचिंग, यूट्यूब, ऑनलाइन कहीं का भी होगा ना, तो वो भी ये बात बता ही देता है, ठीक है। इस पर हम लोग टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हमारा मेन फोकस रहेगा न्यूमेरिकल्स, ग्लास रॉड, सिल्क, ये सारी वो थ्योरी वाली बकवास है जिनकी कोई मतलब वैल्यू नहीं होती है।
A completely in a completely four point charges Q A is equal to two microfarad, मैं बार बार माइक्रोफैराडे नहीं बोलने वाला। Q A is equal to two, Q B is equal to minus five, Q C is equal to two and Q D is equal to minus five. जब हमें क्लोज्ड फिगर के चारों तरफ चार्जेस दे दिए जाए तो उन्हें कुछ ऐसा अरेंज करो कि वो एक दूसरे को काट दें। सेम चार्जेस को अपोजिट एंगल्स पे लगा दो, अपोजिट साइड्स पे, वर्टेक्स पे क्या बोलते हैं उनको, वर्टेक्स या फिर एज या फिर कॉर्नर्स, ठीक है, वहाँ पे लगा दो पॉइंट्स पे, मतलब शार्प पॉइंट्स पे, सो कि वो एक दूसरे को ऐसे कट कर लें। यहाँ पे भी ऐसे माइनस फाइव माइनस फाइव एक दूसरे को कट कर लेगा, टू टू एक दूसरे को कट कर लेगा, नेट यहाँ पे चार ज़ीरो हो जाएगा, मतलब फोर्स ज़ीरो हो जाएगा। No calculation, nothing. Question number seven, इतना ही था। And electrostatic field line इसका, यार ये वही बकवास थ्योरी क्वेश्चंस, ठीक है चलो यहाँ चलते हैं। Two point charges Q A and Q B are located twenty centimetre apart in the vacuum, ठीक है बरोबर है। What is the electric field at the mid point O. अब देखो इसमें ना कुछ चेंजेस करने हैं। देखो सबसे पहली चीज़ तो इन्होंने बीस सेंटीमीटर रखा है, अब यहाँ पे उसको मीटर में कन्वर्ट कर देना, ठीक है। और अगर नहीं भी कर रहे हो तो अभी यहाँ पे एक ज़रूरी बात है कि पूरी जो लाइन है, ठीक है, मतलब ये दोनों जो एक दूसरे के बीच का जो डिस्टेंस है ना वो ट्वेंटी है, और इसके सेंटर में रखना, यानी कि जब अपन इन दो पॉइंट्स के लिए निकाल रहे हों तो वहाँ पे हमें ये टेन इसको लेना है, ट्वेंटी को लिया तो आंसर रॉन्ग हो जाएगा। What is the electric field at point O of the line A B joining the, अब इलेक्ट्रिक फील्ड है, हमें दूसरे चार्ज की कोई ज़रूरत नहीं है, हर एक चार्ज की अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, तो वो होगी K Q one upon R square. इससे फर्स्ट निकलेगी, उससे सेकंड निकलेगी, उन दोनों को ऐड करेंगे तो हमें उस पॉइंट की मिल जाएगी। देखो ये फर्स्ट की निकाल ली, ये सेकंड की निकाल ली, ठीक है, वो सेकंड की निकाल ली, और फिर इन दोनों को ऐड कर दिया, या फिर अब सेम ही है तो भाई टू से मल्टीप्लाई कर लो, क्या ही चाहिए, है कि नहीं। Multiply it by two and you will get your answer. Second question देखते हैं। If a negative test charge of magnitude 1.5 is placed at this point, what is the force experienced by the test charge? Okay, अगर मैं 1.5 कूलम का अगर इनके बीच में रख रहा हूँ तो क्या होगा? ओ, अगर मैंने 1.5 से रखा तो भाई फोर्स जो है क्यू ही होता है charge into electric field. Electric field हमने निकाल लिया, अब कोई भी चार्ज अंदर डालो, बस मल्टीप्लाई करना है एंड हमें हमारा आंसर मिल जाएगा। एक सिस्टम में टू चार्जेस हैं, Q A Q B, located at points A and B respectively. What is the total charge and electric dipole moment of system? पहली चीज़ चार्ज निकालना है। चार्ज निकालने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है? सिस्टम के पास ये चार्जेस हैं, what is the total charge? अच्छा ठीक है, ये चार्जेस हैं located at point A and B. Total charge, okay, dipole moment तो हमें पता ही है। चार्ज के बारे में बात, let's see. तो देखो इनके बीच का distance Q A by Q B है, ठीक है। अब ये ज़ीरो हो जाएगा, चार्ज इनके बीच का ज़ीरो हो जाएगा, एक दूसरे को नलीफाई कर देते हैं, ठीक है। अब इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो थर्टी ये लोग मान रहे हैं, ठीक है। बट अगर थर्टी नहीं भी मानोगे, मतलब मानना तो पड़ेगा ही ऑब्वियसली, बट इस फार्मूला में है ना, इस फार्मूला को यूज़ मत करो, इसमें ना इसका यूज़ करो। Dipole moment is equal to two Q D, इसका यूज़ करोगे ना हर क्वेश्चन एकदम ईजीली हो जाएगा। देखो टू का यूज़ करो, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करो, क्यू का यूज़ करो, डाइपोल में मीटर में कन्वर्ट करना मत भूलना, और फिर डी का यूज़ करो, डी है उनके बीच का डिस्टेंस। तो two point five into ten to the power minus seven जो कि हमें चार्ज दिया हुआ था, into zero point three along Z axis. Question number ten, एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है जिसका डाइपोल मोमेंट ये है, aligned at 30 degree with the direction of uniform electric field of magnitude is this. Calculate the magnitude of torque. Torque के लिए क्या होता है? टॉर्क का लिए सोच सकते हैं अपन, सोचो सोचो। सो टॉर्क होता है हमारा P E sine theta. Angle लगाना कभी मत भूलना, ठीक है, पी ई साइन थीटा। अब साइन थीटा की वैल्यू तो वन अपॉइंट टू होती है, तो टू से फोर को टू से कट कर देते हैं, two into five ten, ten to minus nine और फोर, तो फिर हम्म, ऐसा कुछ होगा, ten to the power minus four, yes, क्या बात है। अभी इलेवेंथ क्वेश्चन देखो यार, ये है ना, मैं जहाँ तक बता रहा हूँ, मैं फार्मूला बता रहा हूँ, मेथड बता रहा हूँ, कैसे करना है वो बता रहा हूँ, उसके बाद जो बचता है वो सिर्फ कैलकुलेशन है और कुछ भी नहीं। A polythene piece rubbed with wool is found to have a negative charge. Estimate the number of electron transfer. कैसे करोगे वो यार, 1.67 divided 3 into ten to the power minus seven, यानी कि जो चार्ज हमें दिया है डिवाइडेड बाय जो हमारा चार्ज हम लोग लेते हैं 1.67, ठीक है। <clears throat> ये 1.67 into ten to the power minus nineteen, minus charge लेना मत भूलना।
ठीक है, अभी is there a transfer of mass from wall to wall? Of course यार, मास का क्यों नहीं होगा? अब इलेक्ट्रॉन जा रहा है तो मास का भी तो होगा ही नहीं यार, पर वो काफ़ी ज़्यादा नेग्लिजिबल होगा। Ten to the power minus eighteen है भाई वो। अभी twelfth question, two insulated charge copper spheres A and B and their center separated by distance 50 centimeter. What is the mutual force of electrostatic repulsion if the charge on each is this? The radii of A and B are negligible compared to the distance. क्या निकालना है? कॉपर स्पेयर है, इस बार स्मॉल नहीं लिखा, अगर स्मॉल लिखा होता तो हम लोग के वन क्यू टू लगाते, पर इस बार स्पेयर्स लिखा हुआ है तो हम लोग के क्यू बाई आर स्क्वायर लगाएँगे। दोनों का ये सेम है तो फिर मैं इंटू टू कर दूंगा, ठीक है। सिंपली मतलब इन लोगों ने वैसे किया है, ठीक है। दो स्पेयर है, एक स्पेयर का निकाल लो, फिर दूसरे स्पेयर का निकाल दो। अब देखो, अब बोलोगे कि डबल क्यों किया, डबल क्यों किया, अरे रो मत यार। ये देखो, if the charge is double, new charge on the sphere. अब ये तो हमारा दूसरा क्वेश्चन है, what is, ये काफ़ी दिमाग, ओके तो ये हमारा दूसरा क्वेश्चन, इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, what is the force of repulsion if each sphere is charged double the above amount and the distance between them is half. Okay, charge को डबल करो, डिस्टेंस को आधा करो। ओके, डिस्टेंस को आधा यानी कि फिफ्टी ज़ीरो पॉइंट फाइव था तो उसका आधा करेंगे ज़ीरो पॉइंट टू फाइव हो जाएगा। क्यू वन क्यू टू में डाल दो and you will get your answer. Thirteen, suppose the sphere A and B in exercise have identical sizes. Okay, a third sphere of same size but uncharged is brought in contact. देखो ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। अब लॉजिक क्या सुनो कि जब एक अनचार्ज्ड, सॉरी, जब एक अनचार्ज्ड चार्ज के पास में आता है तो उन दोनों का चार्ज सी बाई टू हो जाता है। जब वो पहली बार आएगा तो वो सी बाई टू हो जाएगा, जब वो दूसरे चार्ज से मिलेगा तो वो C by two plus C by two हो जाएगा। और इसे और इस पूरे को जब मैं ऐड करूँगा तो मुझे मेरा आंसर मिल जाएगा, ठीक है। पहले मैं क्यू बाई टू हुआ, फिर थ्री क्यू बाई टू हुआ, कैसे, बिल्कुल वैसे ही जैसे मैंने अभी बताया। फिर उन दोनों को मैं K one Q two by R square में डालूंगा। क्यों? क्योंकि मुझे यहाँ पे फोर्स चाहिए। डालते ही मुझे ये मिल जाएगा। अब क्यू मैं चार्ज की वैल्यू डाल दूंगा, के की वैल्यू डाल दूंगा, आर की वैल्यू डाल दूंगा, and I will get my answer. Question number fourteen, देखो इसमें मैं बता देता हूँ क्या पूछा है। Which particle has the highest charge to the mass ratio, diagram को देख के बताना है। तो देखो जिसका जितना ज़्यादा मतलब एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन होगा, अब भाई रे ऑप्टिक्स चल रहा है तो थोड़ा समझ लो एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन, तो जितना ज़्यादा वो मतलब उसके पाथ से हटेगा उसका उतना ही charge to the mass ratio होगा। ठीक है, सीधी सी बात है, सबसे ज़्यादा थ्री हट रहा है तो सी का।
Consider uniform electric field. What is the flux of this field through a square of 10 centimeter on a side whose plane is parallel to the YZ plane? अब देखो फ्लक्स के क्वेश्चंस में ना प्लेन्स का बहुत ध्यान रखना, एरोप्लेन्स का, एरोप्लेन्स का नहीं, प्लेन का, एक्स वाई जेड का। तो इसमें वाई जेड बोला है, ठीक है, तो हम इसमें कॉस की वैल्यू लगा देंगे। तो यहाँ पे कॉस क्या होगा, कॉस का एंगल क्या होगा, कॉस थीटा होगा यहाँ पे ज़ीरो डिग्री। ज़ीरो डिग्री क्यों? क्योंकि वाई जेड है, वाई जेड मतलब एकदम ज़ीरो बेसिक, मतलब समझ रहे हो ना वाई जेड, ठीक है। अब इसके अंदर करेंगे क्या, फ्लक्स पूछा है, क्या होता है डी ए, पर यहाँ पे हम लोग डी ए का शायद यूज़ नहीं करेंगे, शायद नहीं करेंगे क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड दी हुई है, व्हाट इज़ अ फ्लक्स, तो ठीक है डी ए का शायद यूज़ किया होगा इन्होंने। बाकी बेसिकली मोस्ट ऑफ क्वेश्चन में जहाँ पे चार्ज दे रखा है ना, सीधा चार्ज में एब्सोल्यूट नॉट कर देने का, फटाफट आंसर आ जाता है। यहाँ पे फील्ड, फील्ड दी हुई है तो ठीक है कोई बात नहीं, पर बाकी है ना चार्ज बाय एब्सोल्यूट नॉट करते ही एकदम चुटकियों में आंसर आता है। अभी देखो अब क्या किया कि उसका प्लेन चेंज करके सिक्सटी डिग्री कर दिया, साइन सिक्सटी डाल दो, अरे सॉरी कॉस सिक्सटी डाल दो, कहाँ प्रॉब्लम है, cos sixty one by two, two से टू कट कर दो and you will get your answer. What is the net flux of the uniform electric field of exercise 1.15 through a cube of size 20 centimeter oriented in? अब देखो यहाँ पे है ना क्यूब की बात हुई, क्यूब में भी उसके फेसेस की बात हुई है। आपके कोचिंग स्कूल वाले ने कुछ फॉर्मूलाज लिखाए होंगे जैसे कि one two three four five, फिर सिक्स, फिर सेवन एट नाइन, ऐसा कुछ लिखवा है फेस डायगोनल्स के लिए, फेस के लिए नहीं, नहीं लिखवा है, मैं बता देता हूँ, कोई बात नहीं, ठीक है। मतलब आने वाले क्वेश्चंस में ऐसा हम लोग देखेंगे, पर यहाँ पे क्या चीज़ हुई अब देखो, it is given that all faces of cubes are parallel to the coordinate axis, therefore the number of field lines entering the cube is equal to the number of field lines coming out of the cube. As a result the net flux of the cube of 20 centimeter is 0. Okay, so question number 17. Carefully measurement of electric field at the surface of black box indicates. ये सब कुछ है और यहाँ पे क्या दिया हुआ है, indicates the net outward flux. Okay, यहाँ पे हमें फ्लक्स दिया हुआ है और हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। तो what is the net charge inside the box, देखो आ गया ना। अब नेट नेट चार्ज में क्या करना है, हमें फ्लक्स दिया हुआ है, flux is equals to E upon epsilon naught. E की वैल्यू हमें सॉरी एप्सिलॉन नॉट की हमें वैल्यू पता है, फ्लक्स की हमें वैल्यू पता है, ई आराम से निकल जाएगा। If the net outward flux through the surface of the box were zero, could you sorry could you conclude that there were no charges inside the box? नहीं, अरे अगर फ्लक्स नहीं है इसका ये मतलब तो नहीं है कि चार्ज ज़ीरो हो जाए। पहले वाले क्वेश्चन में क्या था, चार्ज तो था, बहुत अच्छा क्वेश्चन भी था, पर वो कुछ ऐसे रखा हुआ था कि उसमें फ्लक्स ज़ीरो था। तो नहीं, इसका आंसर नो है, ठीक है, सही है। एटीन पे चलते हैं। देखो एटीन ऐसा मतलब देखने से लगता है कि बहुत मतलब हार्ड क्वेश्चन होगा, पर एक्चुअली में ये है नहीं, ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है। एक पॉइंट चार्ज है टेन माइक्रोकूलम, तो वो हो जाएगा ten into ten, ten into ten to the power minus six. Distance पाँच है। सबसे पहले तो इलेक्ट्रिक फील्ड निकालो उस चार्ज की, K Q by R square. फिर उस इलेक्ट्रिक फील्ड को फ्लक्स के फॉर्मूला में डालो, ठीक है, ई इंटू ए। या फिर हाँ, तो क्या, what is the magnitude of, think of square as one face of cube with H. मैं जो क्यूब के फॉर्मूले की बात कर रहा था वो इस क्वेश्चन के लिए। यहाँ देखो one upon six Q upon epsilon naught, ये बहुत सारे फॉर्मूलेज होते हैं, ठीक है, बहुत सारे मतलब तीन ही होते हैं, फेस के लिए, एच के लिए और वर्टिसेस के लिए। अगर नहीं दिए तो फिर जाओ अपने टीचर के पास और उनसे ले लो। तो इससे क्या होता है, क्वेश्चन जल्दी सॉल्व हो जाएंगे। One by six Q by epsilon naught, अगर ऐसा नहीं है तो ये दिमाग तो होगा ही कि छः फेसेस में से, क्यूब के छः फेसेस में से एक फेस में से फ्लक्स निकल रहा है, तो वो कितना पार्ट हुआ पूरे क्यूब का, वन बाय सिक्स पार्ट। ऐसे भी कर सकते पर बाकी मैं तो बिलीव करता हूँ डायरेक्ट फार्मूला में। एक पॉइंट चार्ज है, ठीक है, हमको चार्ज दे दिया है, क्यूब के सेंटर पे रखा है, सरफेस का एक कुछ दिया है, what is the net electric flux to the surface. मैं मैंने क्या बोला था, जब भी चार्ज दिया हो, फ्लक्स पूछा हो, तो सीधा एप्सिलॉन नॉट वाला फॉर्मूला डालो, चार्ज अपॉन एप्सिलॉन नॉट, बिल्कुल आंसर आ जाएगा एक, एक सेकेंड में, बस कैलकुलेट करना है। अब twenty, a point charges causes electric field to pass through a special Gaussian surface. If radius of the Gaussian surface were doubled, how much flux will pass through the surface? देखो यार, देखते हैं चलो, बट फिर भी ना इसमें एक लॉजिक की बात है। मेरे को उसका फॉर्मूला बताओ टोटल फ्लक्स का, मेरा वाला मतलब, तो वो होगा चार्ज अपॉन एप्सिलॉन नॉट। ये चार्ज अपॉन एप्सिलॉन नॉट में रेडियस की बात कहाँ हुई, क्या कहीं पे हुई? नहीं। तो रेडियस तो, तो जो फ्लक्स पहले था ना वही फ्लक्स अभी भी होगा। पर हाँ, हम लोग पॉइंट चार्ज की वैल्यू निकाल सकते हैं, वही क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट करके फ्लक्स की वैल्यू अंदर डाल के। एक कंडक्टिंग स्फीयर है टेन सेंटीमीटर, अननोन चार्ज है, इलेक्ट्रिक फील्ड दी हुई है उसके सेंटर के ऊपर, पॉइंट स्लाइटली इनवर्ड है। What's the net charge on the surface?
इलेक्ट्रिक फ़ील्ड दी हुई है K Q one Q two by R square पता है। सॉरी इलेक्ट्रिक फ़ील्ड दी हुई है K Q by R square होता है आर दिया हुआ है, सब कुछ दिया हुआ है। फॉर्मूले में डालना है आंसर मिल जाएगा। ठीक है कैलकुलेशन पार्ट बचा है और कुछ भी नहीं। एक यूनिफॉर्मली चार्ज कंटेनिंग स्फीयर है 2.4 मीटर डायमीटर आप अब सीधा क्वेश्चन पे चलते हैं। What find the charge on the sphere तो डेंसिटी दी है density is equal to charge into area sorry charge is equal to density into area तो बस डेंसिटी दी हुई है और एरिया तो निकाल ही लेंगे स्फीयर का है सरफेस एरिया और फिर बी देखते हैं। What is the total electric flux leaving the surface of the sphere which will which is coming in the sphere तो वो क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट क्योंकि चार्ज दिया हुआ था। एक इन्फिनाइट लाइन है charge produces nine at a distance of two linear charge density वो भाई, ये एक फाइनाइट रॉड के लिए, ठीक है, सीधा सा फॉर्मूला होता है, इसका लगाओ, डालो और आंसर निकल जाएगा। अब two large thin metal plates हैं parallel to close to each other on their inner faces the plates have surface charge densities of opposite signs of magnitude this in outer regions of first plate कितनी होगी? In outer region of second plate कितनी होगी? बिटवीन द प्लेट्स कितनी होगी? ये चीज़ जो है ना, इसमें दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। चार्ज डेंसिटी निकालनी है। चार्ज हमें पता है एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू हमें पता है एंड that's it तो cbse बोर्ड में इतने ही क्वेश्चन हैं। ओके होप सो कि वीडियो अच्छा था। वैसे बनाए तो मैंने मेरे रिवीजन के लिए तो अच्छा है अच्छा लगे या बुरा लगे, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Thank you for watching देखा हो तो नहीं देखा हो तो भी कोई बात नहीं।